तो गाइज़ आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि यहाँ पे आपके फ़ोन में दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है स्पॉटिफाई एप्लीकेशन जो है बिल्कुल भी काम नहीं करता है, बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूं कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आप सभी लोग दोस्तों इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो कभी-कभी दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम होता है, लेकिन आप जो है ज़्यादातर लोगों के फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रही है। अब अभी अभी कुछ दिन हुए हैं यहाँ पे स्पॉटिफाई एप्लीकेशन जो है वो बिल्कुल भी काम नहीं करता है। तो आपको यहाँ पे मैं जो भी तरीका बताऊँगा उसको आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करके देखना है दोस्तों। तो हो सकता है ये जो एप्लीकेशन है इसमें से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए और आपके फ़ोन में ये जो एप्लीकेशन है वो वर्क करने लगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है स्पॉटिफाई। ओके, तो इस तरीके से आप जो है सर्च कर लीजिए। मैं आपको सर्च करके दिखाता हूँ और उसको ओपन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको क्लियर डाटा करना है। तो जैसे ही आप क्लियर डाटा करते हैं तो दोस्तों आप एक बार यूज़ करके फिर से देख लीजिए इस एप्लीकेशन को। तो अगर वर्क करता है तो सही है और अगर नहीं करता है फिर भी वर्क, तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है सबसे नीचे में फोर्स स्टॉप करके। तो ये जो फोर्स स्टॉप करके ऑप्शन आ रहा है उस पर आपको क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप भी कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आएगा डाटा यूसेज करके, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको वाईफाई और मोबाइल डाटा को इस तरीके से इनेबल कर देना है और जैसे ही आप इनेबल करेंगे तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम जो है वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी और आपके फ़ोन में दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है वो वर्क करने लगेगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आप जो इस एप्लीकेशन को यहाँ पे अपने फ़ोन में वर्क करा सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।